अनो एक मेरा theoretical सवाल है आपने decentralization of media की बात की कि दिल्ली से हटाके और जगा की जाए मेरा मानना है कि media survive दिल्ली से ही करेगा ओपिनीन आपका अलग हो सकता है जिस तरीके से scotch दुनिया में कहीं भी बन जाए स्विटजर लंड के मुताबिक वैसा scotch नहीं बन सकता है news का जो sense है वो दिल्ली में ही रहेगा मेरा मानना है मैं तारी भी नहीं पी है इसलिए मुझे scotch के बारे मैं नहीं वालू कैसा होता है लेकिन स्कॉच जो स्विटजर लंड का है वो इंडिया में चाहे कैसे भी बना ले आप नहीं बन सकता है उसी तरीके से जर्मलियम और मीडिया दिल्ली में ही रहके सर्वाइब कर सकता है यह में स्कॉचलेंड आप शायए चॉकलेट्स के बारे में बोल रहे हैं मगर अनिल जी यह आपका व्यू है यह मेरा व्यू मैं नहीं कहरा है कि दिल्ली से आप हटा दीजिये मैं कहरा हूं आप दिल्ली में फोकस मत कखिये सारी देश की मीडिया नॉड़ा से ऑपरेट नहीं कर सकते हैं मैं नॉड़ा में बैठके आपको कह रहा हूं यह देश के लिए अच्छा नहीं है और दूसरी बात जो मैं आपको अपने मेरी जो एक्सपीरियंस है मैं आपको कहना चाहता हूं कि आपको भी पता है अनल जी कि मैंने इदर दस साल रिपोर्टिंग की है दके खाये मैंने भी इदर मगर मुझे जो लगा कि मुंबई में बैठके मुझे एक सेंस ऑफ इंडिपेंड़न्स थोड़ा मिला क्यूंकि जब जिस पर आप रिपोर्ट करें उनसे नहीं मिलते हैं आप अगर किसी को सिर्फ इंटर्व्यू के लिए मिलते हैं और डेली बातचीट के लिए नहीं मिलत है तब आपके रिपोर्टिंग जादा इंडिपेंडेंट होती है सुरेश कलमाडी के खिलाफ सारी मीडिया सॉफ्ट क्यों हो गई थी क्योंकि सुरेश कलमाडी को सोशली सब लोग जानते थे आप जिनके घर में जाके डिनर खाएंगे जिनके साथ आप स्कॉच पिएंगे उन पर आप स्कैम एक्सपोज नहीं कर सकते हैं तो एक जो डिस्टन्स बनता है रिपोर्टर और रिपोर्टिंग सब्जेक्ट के बीच में मुझे लगता है और बढ़ना चाहिए कि आप डिल्ली में बैएखे हुए बैठते हुए अप डिल्ली में बेस्ट अ कर साइकॉल जिकल्जिकल डिस्टंस अप gwäreक्ष अगर आप स्सक्लिकल डिस्टंस बना सकते हैं अपने पर डिस्पर रिपोर्ट करें तो अच्छी बात है महidän problem क्या होता है दिल्ली में हमारी thinking जो है बहुत जादा सिर्फ party politics पे focused रहती है आप सोचिए इंडिया में जितने party politics के बारे में reporting होती है TV channels पर बाकी देशों में नहीं होता है ये भी हो सकता है क्योंकि इंडिया में भारत में हर चार बाच महीन एक state election होता है मगर हमारी thinking थोड़ी और इस पोलिटिकली involved जो journalist जो guest coordinators जो producers जो input desk output desk हर वक्त सिर्फ political parties के पास मंड़ाते रहते हैं वो independent नहीं हो सकते है अनिल जी उनको आप कोशिश कीजिए मैं आपको कहता हूं आप मेरे साथ मैं ये करना कि मैं आपको इदर बेजिसे ले जा रहा हूं मगर मैं आपको आपको ऑफर करता हूं आप मेरे साथ महीं है मुंबाइ मेरे डिस्क में काम कीजिए मैं फिर आप अनुरादा डूंत मांण बार आप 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 देखें कि आपकी thinking you know you will feel a little more free because you will not meet the same people every day and you won't you will realize that there is a world outside of this also am i making sense to you it's just what i felt you know last year i'll just end this with two for two weeks i had to anchor out of bangalore my father was not well he was admitted in a hospital in bangalore on mg road my office anchor karta hardin mein wapas at the show ke baad saw 200 log bhaar karete te wo muche sir poochte te either is there no other party than arvind kejriwal you know but then i feel that in the streets of bangalore that we have over centralized it so when i'm talking about deluteinizing media i'm not saying take it physically out but psychologically i think a little bit of distance should be built between noida and delhi that's what i feel i'm not saying that everybody in delhi is bad please don't misunderstand me